गाइस मैं सूरज आज आज आपके नई वीडियो के साथ आ हैं प्यारे मेरे दोस्तों मैं आज आज आपको बताने वाला हूँ ज़सी एगरी कल्चर सेकिंड सेमिस्टर की बात करूँगा और आपका जो पेपर है वो है फोर्थ पेपर ठीक है चौथा पेपर आपका एगरी क परशन तक बीच में हम दे सकते हैं जो आपको इमपर्टेंट आने वाले इससे एक भी कोशन बहान नहीं आएगा जो हमने आपको 18 कोशन दिये थे उनमें से आपको 83 परशन फासा है तो देख लेते हैं ऐसा एक्जाम में कौन-कौन से कोशन जो हमने बताय थे 2019 के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ज्यादा आज दोस्तों को शेर करते हैं तो बात करते हैं यह जो सत्र मार का को शुचन और इन घंटे में शौल्ब करना पड़ता है और यह सेक्शन बात करते हैं लॉंग कोशन जो आपका 15 नंबर का एक कोशन होता है तो देखो पहला तो मैंने यह आपको इंपर्टेंट नहीं दिया था इसे छोड़ दो ठीक है नेक्स्ट कोशन को देखिये इसका अथवा वाला क्या बोल रहा है मेरे प्यारे दोस्तों इसका अथवा वाला बोला है कि कीटों में पाई जाने वाले बिबिन पिरकार के मुखांगों की सूच तो यहां आपके कितने हो जाते हैं 5000 नमपर कर देखे हैं सलो देखते नेपर का बनाई है और उनके विभिनल एंगो की रचना और का बढ़न कीजिए ठीक है तो मैंने आपको इंपोर्टेंट नहीं दिया था ठीक है तो इससे चोड़ दीचिए क्योंकि जो भी इंपोर्टेंट नहीं दिया था उसे चोड़ो यहां देखो अधवाला कीट के पैरों का नामशित्च बना जिए कि कीट के जो पैर होते उनका चित्र बनाने के लिए को इंपेड़न दिया था और किनि 5-55 पैरों के चित्र ओधान देखिए मैंने कहा था कि कीट के वारे में पैर की चित्र के कैसे बश किसे बने तो हम आपको करके लास में बताएं कितने अंबर हमारे दोर बताएं और आपको पीडियों के डिसक्राइब दे रहा है देखे नर और मादा टिड़ो के जन्रांग पर के वल चित्रसहिद बदाए था यह आपको पंदर नमबर किलिए हो जाता है यह आपका पंदर नमबर क्लियर हो जाता है और इसका अथवा वाला देख लिए ठीक है यह अथवा यह आप बहुर करना नहीं चाहते तो इन तीनों करना उससरदन भी मैंने आपको इंपटरेंट दिया था उससरदन और एंडो टेरी डोड़ा यह मैंने आपको आपको करना है सिंप्ली यह आपको पंदर नमबर का क्लियर हो जाता है तो पंदर नमबर हमारे दौरा बताए हूँ आपके फास चुके हैं तो आपको देख लेता है सौट एक्शुली रूखो ठीक है सौरी यहां आपको एक्शुली एक थोड़ा सा पेंच यहां सा डाउन हो चुका है दिखते हैं तो दोस्तों इसका अत्वा वाला जो कोश्चन है उसका अत्वा पाला देखिए वह मैंने आपको बढ़ा पंदर नमबर का प्लियर हो जाते हैं मतलब 45 नमबर आपके क्लियर ह यह भी मैंने आपको प्लियर हो जाते हैं ठीक है अब उसके बाद आजाता है सेक्टन भी जिससे हमको तीन ती नमबर के एक कोशन बनता है ठीक है अब देख लिए हमने इसमें सौर्ड कोशन में कौन-कौन से आपको इंपूटेंट दिया था ठीक है और बिर्मरतक परिवर दोर बता चुके हैं और टोटो नहीं है से यह अवन आपको इंपूटेंट नहीं दिया था ठीक है तो उसके बाद में आप देख सकते हैं कि यहां हमने देखिए पहला कोशन दूसरा कोशन तीसरा कोशन और पांचमा कोशन हमारे तो बताएगा यह फस गया है तो तीन तीन है यह इनको इंपूटेंट दिया ठीक है तो यह क्या होता है साथ नम्बर आ शुके हैं और आपको के भल दस नमबर के आते हैं psychiat सी में सचन का जो गड़ होता है वो कौन सा गड़ के अंतरकत कौन से वर्क अंतरकत आती है यह आप पढ़े होंगे एक बार तो आपको पाई हो मेरी विडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और ज्यादा ज्यादा अपने दोस्तों को शेर कर देना थैंक यू दोस्तों